नमस्कार दोस्तों मैं गवरोसर्मा आज आपको auricular therapy में anti-tragus inside के बारे में जानकारी देने जा रहा हूं आपने पिछली वीडियो में anti-tragus outside के बारे में जाना था अब हम anti-tragus के बारे में inside जानेंगे तो दोस्तों कहां पे कौन से points आते हैं उनकी मैं location बता देता हूँ तो beginning point आपका ये ovary का था और ending point ये brainstem का था और ये था आपका point parotid gland का अब parotid gland से हमने एक ये अंदर की तरफ line खीची ये यहां तक ये जो line गई है ये एक ये line खीची और एक ovary के तरफ हमने line खीची और एक ये brainstem की तरफ एक ये line खीच दी तो ये parotid gland से जब हमने एक ये line खीची जो ये last वाला point है ये आपका thalamus gland का है thalamus gland और parotid gland के बीच में दो point आते है पहला जो point है वो testis का है और दूसरा point exciting का है तो ये वाले जो parotid gland और thalamus gland के बीच में दो point आते है testis and exciting अब देखना है दोस्तों ovary से thalamus के बीच में कौन से point आते हैं ovary से thalamus के बीच में एक point आता है nervous subconscious का point अब ये ovary के साथ में आपका एक point ये था तो ये आपका वस्कुलर सर्पकॉटेस था जब हम इसका ये triangle बनाएंगे तो यहाँ पे ये वाला जो point है ये आपका digestive सर्पकॉटेस है तो ये वाला आपका इस triangle के होगे points और ये जो parotid gland था parotid gland के जस साथ में आपको एक यहाँ पे point epilepsy का point लेना है और फिर ये जो thalamus से brainstem की तरफ एक line खीची थी इसमें सिर्फ एक ही point है यहाँ पे है सिर्फ एक point ये है आपका brain का तो ये वाला जो point है यहाँ पे ये आपका एक point brain का है मैं आपको फिर से दुबारा से revision कर देता हूँ ये पिछली वीडियो में ovary सीखी थी और ये brainstem और middle में parotid gland parotid gland से हमने एक अंदर की तरफ एक line खीची तो ये क्या है thalamus thalamus और parotid gland के बीच में दो points हैं एक है testis और दूसरा exciting तो ये आपके parotid से thalamus के line के बीच में points आते हैं तो अब आपको thalamus से ovary के बीच में points देखने की कहां पे कौन से points आते हैं तो इन दोनों के बीच में सिर्फ एक point आएगा वो आएगा nerve subcortis ovary के ज़स साथ में आपको point लेना है जब ये हम triangle बना देंगे तो ये वाला जो point है ये आपका digestive subcortis का आजाएगा अब parotid जो gland है parotid gland के जस साथ में epilepsy का point लेना है तो यहाँ पे parotid gland है parotid gland के जस नीचे आपको epilepsy का point लेना है अब ये आपको देखना की thalamus और brain stem के बीच में सिर्फ एक triangle है एक triangle में बस एक ही point है वो है आपका brain का point तो दोस्तों ये आपका anti-tragus inside की video है तो आगे वीडियो में आपसे मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार